मान्य सदर्शगन ये सदन 1975 में देश में आपातकाल इमर्जेंसी लगाने के निन्ने की कड़े शब्दों में निन्दा करता है इसके साथ ही हम उन सभी लोगों की संकल्ब शक्ते की सराना करते हैं जिनों ने इमर्जेंसी का पुर्जरो गिरोट किया अबुपूर संगर्श किया और भारत के लोगतंगी रक्षा का दाईत निभाया भारत के इतियास में 25 जून 1975 के उस दिन को हम हमेशा काले अध्याय के रूप में जाना जाएगा इस दिन तदकालिन प्रधानमंती स्रिमती इंग्रा गांधी ने देश में इमर्जेंसी लगाई और बाबा साब अंबेट कर दारा निर्मित सविधान पर प्रचन प्रहार किया था भारत की पैजान पूरी दुनिया में लोगतंगी जन्नी के तोर पर है भारत में हमेशा लोगतंगी मुल्यों और वास्वात का समर्दन हुआ हमेशा लोगतंगी मुल्यों की सुरुक्षा की उन्हें हमेशा प्रोसाइद किया गया ऐसे भारत पर स्रीमती इंद्रा गांदी द्वारा ताना शाहिद थोप दी गई भारत के लोगतांतिक मुल्यों को खुटला गया और अभीवेक्ति की आजादी का गला गोटा गया इमर्जेंसी के दोरान भारत के नागरिकों के अधिकार नश्ट कर दिये गए नागरिकों से उनकी आजादी छीन दी गई ये वह दोर था जब विपक्षे नेताओं को जेल में बंद कर दिया गया पूरे देश को जेल खाना बना दिया गया तबकि तानाशाई सरकार ने मीडिया पर अनेक पावंद्या लगा दिया थी न्याए पालिका की स्वतनता पर अंकुष लगा दिया गया था इमर्जेंसी का वो समय हमारे देश के हितियास में अन्याए काल का एक काला खंड था आपातकार इमर्जेंसी लगाने के बाद उस समय कॉंग्रेस सरकार ने कई ऐसे निर्णे किये जिनोंने हमारे सविधान की भावनाओं को पुचलने का काम किया पूर और निर्धेई मेंटेंस अप इंटर्नल सेक्रेट्ट्व एक्ट मिशा में बदलाव करके कांग्रेस पाल्टी यह सुनिश्चित किया कि हमारी अदालते मिशा के तर्थ गिरिपता लोगों को न्याए नहीं दे पाए मीडिया को सच लिखने से रोकने के लिए पारलैमेंट प्रसिडेंटी प्रोडक्शन ओप पुब्लिकेशन डिफिल एक्ट प्रेस कॉन सी रिफिल एक्ट और प्रिफिल पुब्लिकेशन ओप अबजक्शनल मेटर एक्ट लाये गे इस काले खंड में सविधान में 38, 89, 44, 41, 42 सविधान संसोतन किया गया। कांग्रेस सरकारदारा किये कि इस संसोतन का लख्षता सारी शक्तियां एक वेक्ति के पास आ जाए। नियाय पालिकापन नियंतनों सविधान के मूझ सिद्धान खत्म किये जा सके। और लोगतंत के सिद्धान तोपर आगात किया। इतना है नहीं ततकाली प्रधान मंति स्री इर्मा गांजी ने कमिटेट व्यूरे के सी और कमिटेट जूडिशरी की बात कई जो उनकी लोगतंती विरोधी रवे का एक उजारन है। इमर्जेंसी अपने साथी ऐसे हर्सामाजिक और ताना शाही की भावना से भैंकर चुनोतियों को लेकर आई जिसने गरीबी जलित और वंचितों को तबाह कर दिया। इमर्जेंसी के दोरान लोगों को कॉंग्रेस सरकारदारा जबरन थोपी गई अनिवारे नस्बंदी का शेरों में हती कर्मन हंडाने के नाम पर मनमानी का और सरकार की कुनितियों का प्रहार जेलना पड़ा। ये सदन उन सभी लोगों के प्रती सवेदना जताना चाहता है। जिनकी रक्षा आउशक है। ऐसे समय में जब आपातकारिन इमर्जेंसी के पचासे वर्ष में हम प्रवेश कर रहे हैं ये अठार्वी लोगसवा बाबा साहब अंबेटकरदारा निर्मित सविधान को बनाये रखने इसकी रक्षा करने और इसे सरक्षित रखने की अपनी प्रतिबत्ता को दोरात है हम बहुरत में लोकतंत के सिधान देश में कानून का शाशन और शक्तिवों का विकेंदिकन अशुन रखने के लिए प्रतिबत हैं ने करते हैं 1975 में आज 26 जून के दिनी देश इमर्जेंसी की कूर सच्चायों का सामना करते वे उठा था 1975 में आज एके दिन कैबिनिट ने इमर्जेंसी का पोस्ट फेक्टो रेक्टी पेक्शन किया था इस्ताना शाई और आसवेधानिक निर्ने पर मौड लगाई थी इसलिए हम गिनित बलिदानों के बाद मिली दूसरी आजादी के प्रती अपनी प्रधिपत्ता को दोराने के लिए आज के प्रस्ताओ किया जाना आउशक है अब मैं हम ये जानते हैं कि हमारी युवापीडी लोकतंत के इस काले अध्याय के बारे में जरूर जानना चाहिए इमर्जेंसी के दोरान गेर कानूनी गिरिपदारियां सरकारी प्रतारना के चलते अंगिनित लोगों को यातनाय सहनी पड़ी थी उनके परिवार उनको असमित कश्ट उठाना पड़ा था इमर्जेंसी ने भारत के कितने नागरिकों का जीवन तबाह कर दिया था कितने लोगों की मृत्यों हो गई थी इमर्जेंसी के इस काले खंड में कांगरेश की तानाशा सरकार के हातों अपनी जान गवाने वाले भारत के ऐसे करतेवनिष्ट और देश में प्रेम करने वाले नागरिकों की स्मुति में हम साथ दो मिनिट का मौन रखते हैं अम शांति सभा की कारवाई गुराक दिननाक 27 जून 2024 को राश्ट पती के अभी बाशन की समापती के आदे घंटे के पश्चाथ के लिए इस्तगीत की जाती हैं झांति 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 स γवाई झांति प्ति विद्ट को रवी झांति सभा झाल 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 झाल